हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी BOARD EXAM के प्रिपरेशन में लगे हुए हैं और कहीं ना कहीं अभी भी आपके मन में एक डाउट है कि क्वेश्चन है वो किस टाइप से आएगा। सो, इसके लिए हमने जो प्रीवियस जो क्लास के वीडियो है वहाँ पर आपका क्वेश्चन जो पैटर्न है एनालिसिस किए थे। सो, अब हम आज के जो वीडियो में हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो सीबीएसई के द्वारा जो मॉडल क्वेश्चन पेपर जारी किया गया था उस पर एक डिटेल जो है स्टडी हम करेंगे। सो, आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिए। सो, हम जो Social Science का ये जो पेपर है हम वहाँ पर देखेंगे तो जैसे हमने सेक्शन ए में प्रीवियस क्लासेस के आपके वीडियो प्रीवियस जो वीडियो है उसमें देखा था कि जो सेक्शन ए है वहाँ पर आपको 16 जो मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस है वो मिले थे। तो यहाँ पर हम जो देखते हैं कि आपको जो फर्स्ट जो क्वेश्चन नजर आ रहा है उसमें आप जो देख सकते हैं कि यहाँ पर जो फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका कहाँ से है, हिस्ट्री से है। देन यहाँ पर कहा गया है कि the identify the correct statement with regard the act of union 1707 from the following option. यानी यहाँ पर जो क्या है कि जो एक्ट है यूनियन 1707 है उससे रिलेटेड कुछ जो फोर पॉइंट्स की गए हैं आपको करेक्ट स्टेटमेंट है वो पहचाना है। फोर ऑप्शन है आपके पास ए बी सी डी, उसमें से आपके पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका सी। मैंने ऑलरेडी आंसर है उसको मार्क कर दिया है। सो, वो जो एक्ट है यूनियन 1707 से वो रिलेटेड है किससे, the formation of the United Kingdom of Great Britain. यानी जो ग्रेट ब्रिटेन है, United Kingdom of Great Britain, उसका जो फॉर्मेशन है वो एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के थ्रू किया गया था। देन सेकंड क्वेश्चन है वो भी आपका हिस्ट्री से है, तो which of the following treaty recognise Greece as an independent nation. यानी आपका जो वो जो कौन सा जो एक्ट है, तो यहाँ पर आपको आंसर नजर आ रहा है वो है आपका ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल की जो ट्रीटी है जो आपका 1832 में हुआ था। ये कब हुआ था, 1832 में। इसके थ्रू जो ग्रीस है उसको एक इंडिपेंडेंट जो नेशंस के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया था। ये आपका जो ट्रीटी ऑफ सेवर्स की हम बात करते हैं तो वो आपका है 1920 में हुआ था। जनरली ये आपके जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के जो पहले जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के जो समाप्ति होने वाली थी उससे पहले ये जो पैक्ट है, जो ट्रीटी है वो किया गया था। देन ट्रीटी ऑफ वर्साइल है वो भी उसी समय हुआ था आपका 1919 में, और 1920 जनवरी ट्वेंटी वन, अ, 1920 में ये लागू हुआ था आपका वर्साइल के जो ट्रीटी है वो। देन आपका जो हम बात करें सो आपका जो सी पॉइंट है ट्रीटी ऑफ लॉसेंस की बात करते हैं यहाँ पर, सो वो भी आपका जो कब हुआ था वो भी 1923 में ही हुआ था। यानी ये जो सब आपके जो फर्स्ट वर्ल्ड वार से रिलेटेड जो ट्रीटीज हैं और उसी के आसपास के ये जो डेट दिए हुए हैं, बट हमें जो हमारा जो क्वेश्चन है वो इंडिपेंडेंट नेशंस के बारे में बात किया गया कि ग्रीस को कब रिकॉग्नाइज किया गया, तो वो आपका जो डी ऑप्शन है जो आपका एटीन नाइनटी, 1832 में हुआ था। देन आपका जो थर्ड क्वेश्चन है वो भी आपका किससे रिलेटेड है, ये भी हमारा है आपका किससे, हिस्ट्री से ही है। और यहाँ पर आप क्वेश्चन देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि which of the following was the reason for calling of non cooperation movement by Gandhi. यानी वो कौन से इंसिडेंट हुए, कौन से जो रीजन है, क्या घटनाएँ हैं जिसके कारण से नॉन जो कोऑपरेशन जो मोमेंट्स है गांधी जी के द्वारा जो स्टार्ट किया गया था वो उसको क्या कर दिया गया, वापिस कर लिया गया। यानी जो ब्रिटिश के द्वारा जो नॉन कोऑपरेशन जो मोमेंट स्टार्ट हुआ था उसको वापस करने का वो जो रीजन था वो क्या था। सो, यहाँ पर था जो चौरा चौरी इंसिडेंट हुआ था, यानी जो हमने जितना देखा था कि गांधी जी के जो मूवमेंट्स है वो नॉन वायलेंस था, अहिंसात्मक रूप था, बट चौरा चौरी का जो इंसिडेंट हुआ जहाँ पर बहुत ही वायलेंस हो गया, तो इससे गांधी जी क्या हो गए, नाराज हो गए और उसने जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट्स है उसको वापस ले लेते हैं। सो इसके बारे में आपने जो डिटेल स्टडी करेंगे तो आपको ये जो पॉइंट्स हैं वो समझ में आ जाएगा। आप जो ये तो हिस्ट्री से थ्री क्वेश्चन से फर्स्ट जो चैप्टर से वहाँ पर दो क्वेश्चन आए थे, देन आपके जो सेकंड जो चैप्टर है आपका नेशनलिज्म इन इंडिया, वहाँ से आपके वन क्वेश्चन है आपके मल्टीपल चॉइस में है। देन आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन है वो आपका है ज्योग्राफी से रिलेटेड है, जहाँ पर आपको फर्स्ट फिलिंग द ब्लैंक्स के रूप में पूछा गया है कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग है जो बीपीओ है वो किसका एग्जाम्पल है। सो, ये जो कौन से टाइप के इंडस्ट्रीज है, तो इसको हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज यानी जनरली जो बीपीओ है या फिर बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग किया जाता है वो आपके इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो इंडस्ट्रियल जो सेक्टर्स है वहाँ पर किया जाता है। कॉल सेंटर से रिलेटेड हम बात कर सकते हैं, या फिर आपके जो आ, कहीं पर जो कंप्यूटर से रिलेटेड जो ऑफिस वर्क होता है यहाँ पर आपके जो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग किया जाता है। हम अपने आसपास में हमने अपना एजुकेशन सिटी है वहाँ पर भी आपने देखा था कॉल सेंटर ओपन हुआ था, बीपीओ ओपन हुआ था, तो यही था कि वो कहलाता है आपका बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, यानी बाहर से जो लोग हैं, बाहर में जो एक सेंटर, सेंटर इस्टेब्लिश होता है वहां से पूरा का पूरा वर्क होता है। देन ये भी आपके जो ग्रीन रेवोल्यूशन से रिलेटेड जो आप देखेंगे, सो ये भी आपको कहाँ पर मिलेगा, तो ग्रीन रेवोल्यूशन में जो क्या कि इंडस्ट्री जो है क्या हुआ, डेवलप हुआ, एक्सपेंड हुआ, वो था आपका फर्टिलाइजर इंडस्ट्री। जैसे हमको पता है कि जो ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या हुआ था, तो ग्रीन रेवोल्यूशन एक ऐसा जो रेवोल्यूशन था, एक ऐसा जो क्रांति थी जहाँ पर जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुए, जिसमें जनरली ग्रेन का जो प्रोडक्शन, जिसमें आपका जो देखोगे तो वीट है वो बहुत ज़्यादा, उसका जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ था। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो बेहतर क्वालिटी के जो सीड्स हैं, देन आपके जो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड जो यूज़ किए गए, उससे कहीं ना कहीं ये ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था। सो उसका जो मेजर जो इम्पैक्ट है वो फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज पर पड़ता है। सो ये आपके जो ज्योग्राफी से रिलेटेड है। देन आपका जो नेक्स्ट हम जो बात करें, सो नेक्स्ट जो आता है आपका जो चैप्टर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव में हम आए तो choose the correct match pair about the primitive cultivation in India for the following option. यानी यहाँ पर जो आपके फोर जो ऑप्शन दिए हुए हैं, जहाँ पर आप जो देख सकते हैं कि आपको डिफरेंट जो प्रिमेटिव जो कल्टीवेशन यानी अलग-अलग एरिया पर आप जो देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि कहीं ना कहीं ये जो कल्टीवेशन है उसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे यहाँ पर आप जो देख रहे हैं सो आपको दहिया और जो मध्य प्रदेश है वो आपका करेक्ट आंसर है। यहाँ पर आपको मैं कुछ और जो चीज़ें बताना चाहूँगा, जो कुम्हारी है यहाँ पर झारखंड दिया हुआ है। सो हम बात करें कुम्हारी का, सो वो जो कुम्हारी है वो आपका कहाँ पर होता है, ये आपका वेस्टर्न जो घाट है यहाँ का जो प्रिमेटिव जो कल्टीवेशन या फिर जिसे हम जो झूमिंग जो कल्टीवेशन कहते हैं, ये आपका जो कुम्हारी है वो झारखंड में ना होकर वो कहाँ पर होता है, आपका वेस्टर्न घाट में होता है। देन हम बात करते हैं नेक्स्ट जो आता है आपका कहिल की बात करें, कहिल जो है, केहिल है वो आपका हिमालयन जो बेल्ट है वहां पर किया जाता है, ना कि आंध्र प्रदेश में। देन आपका कोमान है वो जनरली आपके कौन से बेल्ट में किया जाता है, ये है आपका उड़ीसा का जो एरिया है, उड़ीसा है वहां पर ये को, कोमान किया जाता है। इसी को आ, पामादाबाई, पामादाबी या फिर आपको ब्रिंगा के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ पर कर्नाटक दिया गया है तो कर्नाटक सही नहीं है। सो ये आपके क्या प्रिमेटिव कल्टीवेशंस की बात किया गया है। आप जो देखेंगे तो आपका आंध्र प्रदेश रीजन है, तो आंध्र प्रदेश रीजन में हम बात करें तो आपका आंध्र प्रदेश में आपका पोड्डू या फिर पेंदा के रूप में जाना जाता है जो प्रिमेटिव जो कल्टीवेशन है उसको। सो ये आपको आपका जो एग्रीकल्चर है, दोनों जो क्वेश्चंस है आपके कहीं ना कहीं ग्रीन रिवोल्यूशन, देन आपका ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है जो प्रिमेटिव जो कल्टीवेशन है ये आपके किससे रिलेटेड है। ये आपके जो बिजनेस प्रोसेस और आपका जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो दोनों आपके जो चैप्टर आपके इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और फर्टिलाइजर कहीं ना कहीं सेम चैप्टर से रिलेटेड है दोनों। देन आपका जो हम बात करें ये जो दहिया क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो अभी देखने वाले हैं हम, जो फिलिंग द ब्लैंक्स है आपका बार्ली राबी जो क्रॉप्स है, कॉटन है वो खरीफ क्लास है, और आपके जो नेक्स्ट जो आपके जो फोर ऑप्शन दिए गए जिसमें कुकुम्बर है आपके जो आते हैं, कुकुम्बर आपके आते हैं वो आपके जायद जो क्रॉप्स में आते हैं। सो, आपको फिलिंग द ब्लैंक इसमें फोर जो ऑप्शंस है उसमें से आपको क्या करना है, इसको पहचानना है, आपको इसको आइडेंटिफाइड करना है और आपको क्या करना है, फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। जैसे बर्ली के रबी जो क्रॉप्स की हम बात करें सो ये आपके जो और बहुत सारे ऑप्शन दिए गए जिसमें आपके वीट है, मस्टर्ड है, ये आपके किसमें रबी क्रॉप्स में आते हैं, जो आपके जनरली आपके जो समर सीजन वाले के पहले का जो सीज़न होता है वो उस समय लिया जाता है। आपके खरीफ जो क्रॉप्स की बात करें तो वो जो बारिश का जो सीज़न रेनी सीजन है वहाँ पर लिया जाता है, जिसमें आपके हम बात करें तो सोयाबीन है इसमें आता है, और जायद जो क्रॉप्स है वो आपके जो रबी क्रॉप्स और आपके खरीफ सीज़न है, जो शॉर्ट जो सीज़न होता है ड्यूरिंग समर का, उस समय ये जो जायद जो क्रॉप्स है जिसमें आपके कुकुम्बर की बात किया गया है, आपके वाटर मेलन्स है, वो आपके इस समय क्या किए जाते हैं, ग्रो किए जाते हैं। साथ ही साथ जायद क्रॉप्स में आपके वेजिटेबल्स क्रॉप भी है आपके जायद क्रॉप्स में आते हैं। सो ये आपके जो ज्योग्राफी से रिलेटेड आपके कितने क्वेश्चंस हो गए, आ, इसमें से भी आपके थ्री जो क्वेश्चंस हो गए, क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव और सिक्स। नेक्स्ट जो हम बात करें आपके जो identify the soil with the help of the following features, ये भी आपके ज्योग्राफी से क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको जो क्या दिया गया है, red to brown in colour, sandy in texture and saline in nature and lack humus and moisture, यानी ये जो क्वालिटी है वो कौन से सॉइल में होता है, तो ये होता है जनरली आपके कौन से सॉइल में, एरिड सॉइल में होता है। सो, ये आपके ज्योग्राफी से रिलेटेड। देन नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन आता है, a types of millet rich in iron, calcium and other micronutrients and ragis is, यानी आपके जो ये जो फोर जो ऑप्शन जिसमें रागी आपका राइट ऑप्शन है कि जो एक मोटा अनाज जो आता है जिसमें आपके क्या होते हैं आयरन, कैल्शियम और जो अदर जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो कौन से अनाज में पाया जाता है, कौन से क्रॉप्स में पाया जाता है, तो वो जो है आपका किसमें पाया जाता है, रागी में पाया जाता है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। देन आप जो देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करें, सो ये आपका डेमोक्रेटिक जो पॉलिटिक्स है उससे रिलेटेड है, और जो population of Sri Lankan Tamil is concentrated in, जो कौन से रीजन्स में जो आपके जो श्रीलंका के जो रीजन्स है वहां पर जो श्रीलंका जो तमिल पाए जाते हैं, तो वो आपका आंसर है नॉर्थ एंड ईस्ट जो रीजन्स है, कौन से रीजन्स में, नॉर्थ और ईस्ट जो रीजन है वहां पर आप जो देखेंगे सो आपके जो श्रीलंकन जो तमिल्स हैं वो आपको ज़्यादातर पाए जाते हैं। ये आपका जो चैप्टर फर्स्ट है ये डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का, वहीं पर आपको मिल जाएंगे, जहां पर श्रीलंकन जो तमिल्स हैं वो इस रीजन्स में ज़्यादातर पाए जाते हैं। Then next हम जो देखें आपका जो टेन नंबर का क्वेश्चन वो भी आपके डेमोक्रेटिक जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड है और यहाँ पर आपके जो क्या कहा गया है तो मेजोरिटलिज्म और आपके इथनिक इसके बारे में, दोनों के बारे में आपका क्वेश्चन है कि जो हम मेजोरिटलिज्म यानी बहुसंख्यकवाद की हम बात करें या फिर हम जो देखें कि जो वहाँ पर जो जातिगत एथनिकली का जो बात किया गया है, सो जातिगत विशेषताएं हम जो देखें तो दोनों में आता है कि जो डिफाइन करना है तो मेजोरिटिज्म की बात क्या है तो a belief that the majorities community should be able to rule a country in whichever way it want by disregarding the wishes and needed of the majority. यानी एक ऐसा जो समुदाय मेजॉरिटी की बात है कि जो जिसके जो नंबर्स ज़्यादा हैं सो वहाँ पर वो अपने मन चाहे ढंग से उस कंट्री पर शासन करना चाहते हैं, उस देश पर शासन करना चाहते हैं। और अल्पसंख्यक जो समुदाय है यानी जो माइनॉरिटीज हैं वहां पर माइनॉरिटी, सॉरी मैंने पहले यहाँ पर मेजोरिटी बोल दी, ये जो आपका माइनॉरिटीज की बात किया गया है तो माइनॉरिटीज वाले जो, जो अल्पसंख्यक जिनकी संख्या कम है उनकी जरूरतें हैं और इच्छाओं को वो उतना मान्यता नहीं देते हैं। Then next day इथनी, एथनिसिटी की बात किया गया है, यानी जो आपका जातिगत जो वहां पर जो लोकल जो लोग हैं, जो a social division based on shared culture, people belonging to same ethnic groups believes in their common descent. यानी अब यहाँ पर हुआ कि क्या हो कि जो कॉमन यानी सभी के जो एक समान जो सोच वाले जो लोग हैं जो वहां पर रहते हैं और उनकी जो एक समान फीलिंग्स होती है, उनकी जो सामाजिक जो विभाजन है वो बात किया गया है, जो सोशल जो कल्चर है वो आपस में लगभग एक टाइप से होते हैं। सो ये आपके एथनिक या फिर जातिगत रूप से उसको जाना जाता है, तो ये एथनिसिटी कहलाता है। तो ये आपके डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स है। Then आपका नेक्स्ट जो आता है इलेवन नंबर का क्वेश्चन, हम वहां पर देखिए तो वो भी आपका which administrative authorities legislates on residuary subject, यानी यहाँ पर जो हमने, आ, थ्री जो सब्जेक्ट जो देखे थे जिसमें आपका क्या कौन कौन सा आता है, यूनियन जो लिस्ट आता है, then हम बात करें तो यहाँ पर आपके जो स्टेट लिस्ट आते हैं और एक जो है कॉन्सेंट्रेटेड लिस्ट आता है। तो इन सब्जेक्ट्स में जो आपके यूनियन लिस्ट में आपका यूनियन या सेंट्रल है वो कानून बना सकता है। देन आपके जो एक जो स्टेट सब्जेक्ट है वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट के पास अथॉरिटी होता है कि वो जो लॉज मेकिंग का एक्ट वहाँ पर बना सकते हैं। देन आपके कॉन्सेंट्रेटेड लिस्ट है वहाँ पर तो दोनों है वो लॉज मेकिंग का काम कर सकते हैं, कानून बना सकते हैं। बट आपके जो रेसाइडरी जो सब्जेक्ट है, यानी यहाँ रेसाइडरी सब्जेक्ट ऐसा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशंस में वो जो पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट है उसको डिफाइन नहीं किया गया है, उस हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में वो स्पष्ट नहीं है कि कौन सा एक ऐसा जो लिस्ट है जिसमें जनरली आपके जो कंप्यूटर सेक्टर से या फिर जो मॉडर्न जो टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ जो ऐसे जो लिस्ट हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है हमारे। तो ऐसे जो लिस्ट है वहाँ पर जो कानून बनाने के जो राइट्स हैं वो क्या होते हैं, रिसाइडरी जो सब्जेक्ट कहलाते हैं, और उसमें जो राइट्स है वो यूनियन या सेंट्रल के पास है। देन यहाँ पर जो अथॉरिटी यूनियन लिस्ट है तो वहाँ पर आपके यूनियन ही क्या करेंगे, कानून बनाने का राइट्स है उनके पास। देन नेक्स्ट हम जो बात करते हैं आपका जो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, हमारा जो इकोनॉमिक्स है वहाँ से क्वेश्चन आया है जो क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व है। सो, यहाँ पर कुछ जो आपको इस टाइप से मिलेगा कि read the given data and find out which country has most equitable distribution of income. Income का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो वहाँ पर कौन से जो कंट्री में है एक समान है न, मतलब दोनों में डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है सिटीजन के बीच। तो वो देखोगे कि यहाँ पर जो आपको पहचानना है कि कहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। जैसे हम ए की बात किया गया है वो इसका राइट आंसर है, तो ए में आप देखेंगे कि आपके टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड है, आपके टेन थाउजेंड एट हंड्रेड है, इलेवन थाउजेंड है, आपके टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड है, आपके ten thousand eight hundred, ten thousand eight hundred forty है। सो यहाँ पर इक्विलेबल है, बट आपके बी में आप देखिए सिक्स हंड्रेड है, आपके फाइव थाउजेंड चला गया, फिर आपका सिक्स हंड्रेड, उसके बाद आपके six hundred, six hundred, one thousand four hundred eighty, यानी आपका जो डिफरेंसेस है बहुत ज़्यादा है। इसमें भी सी में भी आपको नजर आ रहा है आपका फाइव हंड्रेड फिफ्टी है, बट यहाँ पर आप देखेंगे टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो गया, सडनली यहाँ पर आप फिर फोर हंड्रेड हो गया। सो, यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वेबल नहीं है। डी में भी वैसा है एट हंड्रेड है, बट यहाँ पर फोर हंड्रेड एटी हो गया, बट आपके फर्स्ट ऑप्शन में ऐसा नहीं है। सो, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देन फिर आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड आपके क्वेश्चन है। देन आपके जो यहाँ पर बात किया गया है कि जो लेबर है उसके बारे में बताया गया कि मोहन जो है एग्रीकल्चर जो लेबर है, सो इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आए हैं कि there are several month in the year when he was no work and need credit to meet his daily expense. यानी उनको क्या चाहिए, उनके पास डेली जॉब नहीं रहता है, वर्क नहीं रहता है, बट उनके खर्चे तो है डेली के, तो उनको क्या चाहिए, अपने खर्चे के लिए पैसा चाहिए। सो ये क्या रहता है, डिपेंड रहता है किस पर, एम्प्लॉयर ऊपर। जो लैंडलॉर्ड लैंड ओनर है उनके, वो उनको क्रेडिट देता है, यानी वो उनको लोन देता है, जो इंटरेस्ट है फाइव परसेंट पर मंथ है। देन मोहन जो है रिपे करने के लिए उसको जो है फिजिकली वो उनके यहाँ काम करने जाते हैं, बट उसका जो टाइम के ओवर द डेप्ट his over the year his डेप्ट विल, यानी वो जो लोन लिया रहता है उस पर जो कर्ज है वो क्या होते होते रहेगा, वो इंक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि because of increasing interest and a non payment of monthly amount, यानी वो उनका इंक्रीज होगा क्योंकि वो जो है उसका जो इंटरेस्ट है वो फाइव परसेंट है, बहुत ज़्यादा है, तो वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होते रहेगा। साथ ही साथ उनके पास इतना इनकम नहीं होता है कि वो जो मंथली जो अमाउंट जो पे करना है वो पे कर पाए वो, इस कारण से वो उनका जो डेप्ट है, उनका जो लोन है वो क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा। तो ये आपको प्रॉपरली अंडरस्टैंड करना है और इसी टाइप के आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आपको समझ कर आपको आंसर देना होगा। देन उसी से रिलेटेड आपके फिर वही क्वेश्चंस आ गए आपका किससे, इकोनॉमी से रिलेटेड, जहां पर आप तो देखेंगे कि जो मोहन है वो क्या है, एक एग्रीकल्चर लेबर है और वो जो इनफॉर्मल सेक्टर से लोन लिया है। सो वहां पर जो करेक्ट स्टेटमेंट है आपको चॉइस करना है कि कौन सा राइट आंसर है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या है, सी है। क्या है कि cost of informal sector to the borrower is quite higher, यानी आप इनफॉर्मल सेक्टर से आप लोन लेंगे तो आपको बहुत ज्यादा क्या करना पड़ेगा, लोन है आपका जो इंटरेस्ट है वो पे करना पड़ेगा, जिसके कारण से आप जो है उस लोन पे करने में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है वो फेस करना पड़ेगा। क्योंकि आप जो इनफॉर्मल सेक्टर से लोन लेते हैं तो जनरली वो आपके लैंड लॉर्ड्स होते हैं, मनी लैंडर्स होते हैं, वो आपको लोन देते हैं, तो वहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा जो है पेमेंट करना पड़ेगा, जिससे कहीं ना कहीं फार्मर की जो स्थिति है या फिर जो लोन लिए हैं उसकी स्थिति खराब हो सकती है। सो यहाँ पर आपके इनफॉर्मल सेक्टर और जो फॉर्मल सेक्टर है वो होते हैं। देन नेक्स्ट जो आपका 14 नंबर का क्वेश्चन हम देखें तो which one of the following option describe collateral, यानी ये भी आपका जो आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है और यहाँ पर assist as guarantee for loan means यहाँ पर आपको क्या है कि आप गारंटी के लिए जो लोन देते हैं, आप यानी आपको लोन लेना है तो उसके लिए आप क्या करते हैं, गारंटी देते हैं, जिसमें आपके जो आपके पास कोई लैंड है या फिर आपके पास कोई जो बिल्डिंग्स के जो कागजात है, आपके पास कोई गाड़ी है या फिर आपके पास कोई लाइवलीहुड स्टॉक है जिससे आपको कोई इनकम होता है, सो आप उसको क्या कर सकते हैं, बैंक के पास डिपॉजिट कर सकते हैं। आपके पास आ, कोई जो गोल्ड का है, डायमंड के कोई जो सेट्स हैं, आपके पास सिल्वर है, तो उसके एवज में उसके बदले जो है बैंक है वो आपको क्या देता है, लोन देता है। सो ये आपके क्या क्या कहलाते हैं, कोलेटरल कहलाते हैं। यानी कोई ऐसा आपको रखना है, कुछ चीजें रखना है ताकि उसके बदले आपको क्या मिल सके, लोन मिल सके। सो ये आपका कहलाया क्या, कोलेटरल। देन नेक्स्ट आता है कि 15 नंबर का क्वेश्चंस की हम बात करें तो इसमें आप जो देखोगे तो आपको ना read the given statement in context of globalisation and choose the correct option. अब ग्लोबलाइजेशन की बात है तो उसमें आपके फोर ऑप्शन दिए, जिसमें आपका कौन सा ऑप्शन, डी ऑप्शन है वो राइट आंसर है। इसमें क्या है कि led to spread of technology, culture and diseases for a regions to another. यानी आपके क्या होता है कि स्प्रेड होता है, यानी ग्लोबलाइजेशन एक ग्लोबल विलेज की बात किया जाता है, यानी सभी जो लोग हैं आपस में एक दूसरे से कांटेक्ट रखते हैं, कनेक्टेड रहते हैं, जिसमें आपका जो टेक्नोलॉजी है वो फैलता है, कल्चर है वो फैलता है, या फिर जो डिजीज की बात किया गया, कोई भी बीमारियाँ हैं वो भी फैल जाती है। जैसे हम अभी कोरोना के जो पैंडमिक है, कोरोना जो महामारी है, उससे जूझ रहे हैं, तो ये जो है डिजीज जो फैला क्यों, क्योंकि वो जो ग्लोबलाइजेशन हुआ, जैसे हमें पता है कि जो सबसे पहले जो ये जो डिजीज है वो जो इमर्ज कहाँ हुआ था कोरोना, वो चाइना में हुआ था। देन आपस में जो लोग हैं एक दूसरे से कनेक्ट हैं, आप यहाँ से वहाँ जो किसी भी समय आ जा सकते हैं, आपके पास डिफरेंट जो मीन्स है ट्रांसपोर्ट के, तो उससे कहीं ना कहीं ये जो डिजीज है वो स्प्रेड हुआ। सो ये जो आंसर आपका आ जाएगा क्या कि ग्लोबलाइजेशन है, तो उसका मैं हो जाएगा आपका डी आंसर हो जाएगा। देन आपका नेक्स्ट आता है आपका 16 नंबर के क्वेश्चन है, वो आपका इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। यहाँ पर आप जो देखेंगे कि the in the questions given below there are two statement mark as assertion A and reasons A, read the statement and choose the correct option. यानी यहाँ पर आपको कुछ जो क्या दिया गया है, दो ऑप्शन है, ए और बी दिया हुआ है आपको, एक उसका रीजन है, कारण है, और एक जो है क्या हुआ कि जो different people have different development goal, यानी कहा गया कि जो अलग-अलग पीपल हैं तो उनके जो डेवलपमेंट गोल है वो भी अलग-अलग होते हैं, यानी उनका जो विकास का जो एम होता है उनके बारे में डेवलपमेंट से रिलेटेड है वो अलग-अलग होता है। तो उसका कारण बताया गया कि people want freedom, equality, security and respect. यानी कारण क्या बताया गया है कि किस कारण से उनके डिफरेंट क्या होते हैं, गोल होते हैं। सो वो होता है कि उनको क्या चाहिए, फ्रीडम चाहिए, उनको आज़ादी चाहिए, उनको समानता चाहिए, उनको सिक्योरिटी सुरक्षा चाहिए, उनको रेस्पेक्ट चाहिए। सो उसके लिए बताया गया है कि ए, तो यहाँ पर आंसर है कि बहुत ए और आर जो दोनों जो ट्रू है, यानी अलग-अलग पीपल है तो उनके जो डेवलपमेंट विकास के लिए उनके अलग-अलग जो सोच होती है, बट और कारण भी बताया गया कि उनको क्या है, अब उनको अलग टाइप के उनके फ्रीडम चाहिए, उनको इक्वलिटी चाहिए, इस कारण से ही जो उनको इन जो गोल है, डेवलपमेंट गोल है, वो अलग-अलग होते हैं। सो यहाँ पर ए आंसर राइट हो जाएगा कि ये जो है ए का जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन करता है, कारण सही बताता है, इसलिए आपके ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। सो ये आपके क्या हुए, multiple choice question, one, one marks के जो क्वेश्चंस हुए, जिसमें आपको अलग-अलग क्वेश्चन, अलग-अलग चैप्टर से अलग-अलग टाइप के जो इंटरनल टाइप के जो क्वेश्चंस है वो यहाँ पर पूछे गए हैं। सो, इसको आपको प्रॉपरली स्टडी करना है और इसी के अकॉर्डिंग टू आपको स्टडी करना है ताकि आपका जो एग्जाम है वो बेहतर तरीके आए और क्वेश्चन भी इसी पैटर्न में आएंगे, आपको बाहर से कोई इस कुछ चीज़ें नहीं पूछा जाएगा। तो इसके लिए आपको बेहतर जो है प्रिपरेशन है वो करने होंगे। नेक्स्ट जो क्लास के वीडियो है वहाँ पर हम जो देखेंगे कि सेक्शन बी है, हम वहाँ पर स्टडी करेंगे कि आपके जो थ्री मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है वो किस टाइप से आएंगे। सो ओके, थैंक यू, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। Okay, thank you.